5, 4, 3, 2, 1 भारत के प्रधान मंत्री ने ब्रिक्स समेलन में जाने से पहले अफ्रीका के दो देशों रवांडा और युगांडा की यात्रा की किसी भारतिय प्रधान मंत्री का इन देशों का यह पहला दोरा था भारत ने रवांडा में जल्द ही भारतिय उच्चा योग खोलने की घोशना भी की रवांडा और युगांडा जाकर प्रधान मंत्री ने यह संदेश दिया है कि भारत अफ्रीकी मुलकों के विकास में हर तरह से सहयोग देने को तयार है दक्षिन अफ्रीका की राजधानी जोहानिस बर्ग में संपन हुए ब्रिक्स देशों के दस्वें समेलन में भारत ने ओद्योगिक और डिजिटल तकनीक के इस्तिमाल से नई और बहतर दुनिया बनाने की जो बात कही है वह फ्रीकी देशों के लिए एक बड़ा संदेश लिए हुए है भारत के प्रधानमंत्री का यह अहवान इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि डिजिटल तकनीक ही उभरती हुई अर्थव्यवस्था की नीव है तीसरी दुनिया के गरीब देश जिस विकास की बाट जो रहे हैं उसका सपना डिजिटल और ओद्योगिक तकनीक के बिना पूरा नहीं हो सकता डिजिटल गरान्ती ने विकास और निवेश के जो दरवाजे खोले हैं उसमें तीसरी दुनिया के देशों को भागिदारी बनाना वक्त की जरूरत है इसलिए भारत ने ब्रिक्स के मंच से कृत्रिम बौधिक्ता यानि रोबोट की दुनिया और द्योगिक तकनीक का विकास कौशल विकास जैसे पक्षों पर जोर दिया ब्रिक्स देश आज दुनिया की तेजी से उभरती अर्थ विवस्था है भारत चीन और रूस परमारुशक्ती संपन रास्ट्र हैं रूस और चीन जैसे देश दुनिया की महाशक्ती हैं दो सदस्य रूस और चीन सुरक्षा परिशत के इस्थाई सदस्य हैं जिन्हें वीटों का अधिकार हासिल है सबसे बड़ी बात यह है कि इन पांच रास्ट्रों के पास विशाल बाजार है इसलिए ब्रिक्ष देशों का यह सम्मेलन आपसी सहयोग के अलावा बड़े बाजार तलाशने की भी कवायद बना रहा पिछले कुछ सालों में ब्रिक्ष देशों का समूह दुनिया में एक बड़ी ताकत के रूप में उभरा है इसमें शामिल देश दुनिया की 41 फीसद आबादी का प्रतिनिधित्व करते हैं अगर आर्थिकी के हिसाब से देखें तो इन पांचों देशों की साजा अर्थ विवस्था 40 लाख करोड डॉलर से भी जादा बैठती है इन देशों के पास 4 लाख करोड का साजा विदेशी मुद्रा भंडार है यानि ब्रिक्स ऐसे ताकतवर समूग के रूप में मौजूद है जो अमेरिका सहित पश्चमी देशों के लिए चुनवती पेश कर रहा है G7 जैसे समूग को अपना विस्तार कर G20 बनाने की दिशा में सोचना पड़ा इसलिए ब्रिक्स के मंच से अगर कोई बात दुनिया में पहुंसती है तो उसके अपने नहितार्थ होते हैं